से पूछा है कि हम से हमें से हमें बताना है कि डिसेंडिंग ओडर में मैं हाँ पर नमब लिग देते हूंु उसको डिसेंडिंग ओडर में मैं अच्छी को देखो यहाँ पर मैं लिखती हूं फृर्ज्टिंग हमसको साल्व करते हैं पहले फेक्षेन रेक्षेन 2 Lots 2 दूसरा चूरी यह और यह त्रीसरा 8 आइअर फ्रेक्षेन को मैं डिसेंडिंग ओदर मैं साल्ड़ करना है तो देखो descending order में solve करना होता अगर numbers को देखो for example अगर numbers होते हैं यहाँ पर 4 हो गया 6 हो गया 8 हो गया अगर हम इसे descending order हो solve करना हो तो कैसे परते देखो सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर फिर उसके वाद छोटा फिर सबसे छोटा ना ऐसे घर्टे करम में लिखते हैं ने पर यहां पर फ्रेक्शन से नंबर से निए जो हम इसे अराम से लगा लें तो फ्रेक्शन के लिए कहा करेंगे आप ध्यान से देखना ठीक है चलिए मैं इसको भी एसको अब रेस करती हूं यह भी से तू बाइ थ्री और तीसरा था एर बाइ टूंटिए इनको सॉल्व करने के लिए हैं सबसे पहले इनका एल सेम डेना होगा देखों यह जो डिनो मेरेटर दिख रहे हैं आपको यह तीनो यानि जितने फ्रेक्शन्स आपको दिखेंगे उनका सबसे पहले आपको एल सेम डेना सबसे पहले में कहाना था है एल सेम लेना था राइट तो देख स्ट्वेंट मैं आपने ब्लैंक पेज ले ले लिए हैं यहां पर रिखाने जारा प्रॉपर यह को ब्लैंक पेज पर क्लिए समझागा मैंने आप फ्रेक्शन्स लिखे थे एक पर दुबारा लिख देती हूं ठीक है टूबाइ नाइन टूबाइ ट्री और एट बाइ ट्वंटीवन तो सबसे पहले हमें लेना है तो सेम ले रहे हैं नाइन का थ्री का और ट्वंटीवन का चलिए कि एक पर कि वणजा थ्री ठीजिए नाइन जिए बनगीवन जाएगा यारी आप सावें गल्सार एंग से जाएगा नों और इन तीनों को मृटिपलाइ करेंगे आपस में तो कितना हो जायागा थ्रीज़नाएन